हेलो बच्चो आज हम पढ़ेंगे कक्सा 6 हिंदी वसंत का तीसरा पार्ट नादान दोस्त आप देख रहें नहीं आपर यह आपका कक्सा 6 हिंदी वसंत के अंतरगे तीसरा पार्ट नादान दोस्त हम आपको बताएंगे बच्चो इस पार्ट का सारांस और साती सात पार्ट से सम्बंदित प्रस्णों के उत्तर भी तो आप लगातार इसी प्रकार देखते रहें वीडियो और यदि आप चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और से कर दें वेल आइकन भी दबा दें बच्चो ताकि आपको आने वाली परतेक पार्ट की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और जानते रहे अपने कक्शाची है हिंदी वसंत्स के सभी पार्टों के प्रस्ण उत्तर सारांस और भावारत हमारे साथ तो आप देख रहें यापर ये है आपका कक्शाची है हिंदी वसंत के अंतर गय तीसरा पाट नादान दोस्त और इस प प्रेम चंद और फिर शुरू होते हैं यहाँ पर इस पार्ट के प्रस्ण जिनका उत्तर हम आपको अभी यहाँ पर बताने वाले हैं तो आप लगातार जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे अपने पार्ट से संबंदित सभी प्रस्णों के उत्तर तो चलिए शुरू क करते हैं सबसे पहले जान लेते इस पार्ट का सारांस आप ध्यान दे बच्चो आप इस पार्ट के सारांस को चाहे तो अपनी नोट बुग में नोट कर ले नादान दोस्त प्रेम चंद जी की एक बाल कहानी है जिसमें उन्होंने केसब और उसकी बहन स्यामा की नादानी का वर्णन किया है केसब के घर कार्णिस में एक चिडिया ने अंडे दिये थे केसब और उसकी बहन बार बार चिडिया को कार्णिस के उपर आते जाते देखते बच्चे खाना पीना भूल कर चिडियों की अवाजाई को देखने लगे उनके मन में तरह तरह के सवाल उठते कि अंडे कितने बड़े होंगे, कितने होंगे, क्या खाते होंगे, बच्चों का घोसला कैसा होगा, इन बातों का जवाब देने वाला कोई नहीं था, वे दोनु आपस में ही बाते करके दिल को तसल्ली दिया करते, इस तरह 3-4 दिन गुजर गई, वे अंडों को देखने के इतना दाना कहां से ले आ पाएगी कि सभी बच्चों का पेट भर सके अताय दोनों ने चिडिया की साहता करने की सोची दोनों ने फैसला किया कि कार्णिश पर थोड़ा सा दाना रख दिया जाए गोसले के उपर कपड़े की छट बना दी जाए पानी की भी व्योस्ता कर दी जाए केसव ने कुड़ा फेकने वाली टोकरी को गोसले की आड के लिए रख दिया गर्मी के दिन थे बाबु जी दबतर गए थे अम्मा दोनों बच्चों को सुला कर खुद सो गई थी लेकिन बच्चों को नीद नहीं आ रही थी वे चुपचाप दबे पाउठे अंडों की हिपाजत की तयारियां होने लगी कमरे से स्टूल लाया गया वो छोटा पड़ा तो नहाने की चौकी स्टूल के नीचे रखी गई स्यामा दोनों हातों से स्टूल को थामे हुई थी के सबके आते ही चिडिया उड़ गई उसने देखा कि तीन अंडे हैं जिसमें से बच्चे अभी नहीं निकले हैं स्यामा दोड़ कर पुरानी धोती फाड़ कर एक टुकड़ा ले आई जिसे विचा कर एक गदी बनाई गई और उसके उपर तीन अंडे उठा कर रख दिये गए स्यामा प्याली और चावल भी ले आई इसके बाद स्यामा ने भी अंडों को देखने की इच्छा परकट की लेकिन केसब ने स्यामा को फटकार लगाई कि तू गिर पड़ेगी जब बच्चे बड़े हो जाएंगे तो हम उन्हें खिलाएंगे अताय दोनों ने इस्टूल और सारे सामानों को उठा कर रख दिया इतने में कोट्री का दर्वाजा खुलता है माधूप से आँखों को बचाते हुए दोनों को डांट डपट कर कमरे में सुलाने के लिए ले गई अब बच्चों को नीन आ गई चार बजे अचानक सियमा की नीन खुल गई वहाँ दोड़ती हूई कारनिस के पास गई वहाँ पर आंडों को जमीन पर पड़े हुए देखती है दोड़कर वहाँ केसब को बुलाती है केसब पानी की प्याली और आंडों को जमीन पर फुटा हुआ देखता है तबी तो स्यामा बताने लगती है कि केसब भहिया ने अंडों के नीचे गद्दी बिछाई थी तो मा कहती है तुम लोग इतना भी नहीं जानते हो कि अंडों को छूने से वे गंदे हो जाते हैं फिर चिडिया उन्हें नहीं सेती है केसब को कई दिनों तक अपनी गलती का अहसास र ठीक है बच्चो तो ये था यहाँ पर इस पूरे पाट का सारांस जो कि हमने आपको यहाँ पर पढ़कर सुनाया उमीद है कि आपको अच्छे से समझ आया होगा तो चलिए इसके बाद जान लेते हैं पाट से सम्मंदित प्रसनों के उत्तर भी अब्यास प्रसन उत्तर में और पहला प्रसन है बच्चो केसब और श्यामा के मन में अंडों को देखकर तरह तरह के सवाल क्यों उठते थे तो आप क्या जबाब लिखेंगे आप उत्तर लिखेंगे केसब और श्यामा के मन में अंडों को देखकर अनएक प्रसन उठते थे जैसे कि अंडे कितने प्रस्ण का उत्तर लिख सकते हैं और इसे याद भी करें दूसरा प्रस्ण है बच्चो अंडों के बारे में दोनूं आपस में ही सवाल जबाब करके अपने दिल को तसली क्यों दे दिया करते थे तो उत्तर क्या लेखेंगे उत्तर लेखेंगे केसब और श्यामा दोनूं ना अम्मा को घर के कामधंदों से फुरसत थी ना बाबुजी को पढ़ने लिखने से ठीक है तो ये है आपका दूसरा प्रस्ण और उसका उत्तर अगला प्रस्ण है तीसरा अंडों के तूट जाने के बाद मा के यहाद पूछने पायर कि तुम लोगों ने अंडों को छु हुआ होगा के जवाब में स्यामा ने बताया कि केसब ने अंडों को छेड़ा अम्मा जी क्योंकि उसे लगा कि केसब ने ही सायद अंडों को इस तरह रख दिया था कि वे नीचे गिर पड़े इसकी उसे सजा मिलनी चाहिए तो ये था आपका तीसरा प्रस्ण और उसका उत चोथा प्रस्ण है बच्चो पाठ के आदार पर बताओ कि अंडे गंदे क्यों हुए और उन अंडों का क्या हुआ तो उत्तर लिखेंगे आप उत्तर लिखेंगे के सब के छुने से चिडिया के अंडे गंदे हो गए किसी के हाथ लगाए अंडों को चिडिया नहीं सेती च इस्तरे अंडे बरबात हो जाते हैं, तो ये है आपका छोथा प्रस्न और उसका उत्तर, पांचो प्रस्न है, सही उत्तर क्या है, अंडों की देखवाल के लिए केसब और शिया मा धीरे से बाहर निगले क्योंकि, और क्योंकि के बाद, यहाँ पर कह खह गय है आपके लिए, क क्यों बाहर दूप में घूमें तो उत्तर क्या लेखेंगे उत्तर आप लेखेंगे अंडों की देखवाल के लिए केसब और श्यामा धीरे से बाहर निकलें क्योंकि मा नहीं चाहती थी क्यों बाहर दूप में घूमें तो आपका कौनसा उप्शन सही है ये वाला मा नहीं चा उत्तर आप लिखेंगे केशब और श्यामा ने चिडिया और अंडू की देखवाल के लिए निम्न लिकित तीन बातों का ध्यान रखा नमबर एक आराम के लिए कपड़ा बिचाया नमबर दो दूप से बचने के लिए टोकरी से ढख दिया और नमबर तीन पास में दाना और पानी की प्याली भी रखी तो यह है आपका उत्तर छटा प्रसन है आपका और उसका उत्तर अगला है बच्चो साथवाँ प्रसन है कारनिश पर अंडू को देखकर केसब और श्यामा के मन में जो कल्पनाए आई और उन्होंने चोरी चुपके जो कुछ कारे किये क्या वे उचित थे तरकसाइद उत् तो आपको क्या लगता है बच्चो क्या ये जो उन्होंने काम किये थे क्या उत्तर में लिखेंगे कारनिश पर अंडू को देखकर केसब और श्यामा के मन में जो कल्पनाए आई और उन्होंने चोरी चुपके जो कुछ कारे किये वे उत्तर नहीं थे परंत उनकी बाल सुल दिया होता तो वे ऐसा नहीं करते तो आप लिख सकते न इस प्रकार से अपने इस साथवे प्रस्न का उत्तर और इसके बाद अगला प्रस्न है आटमा पार्ट से मालुम करो कि मा को हसी क्यों आई तुमारी समझ से मा को क्या करना चाहिए था उत्तर लिखेंगे मा को को अंडों के बिशे में जानकारी देनी चाहिए थी ठीक है देनी चाहिए थी कि नहीं तो इस प्रकार से आप अपने आठवे प्रस्न का उत्तर यहां से लिख सकते हैं अगला प्रस्न है बच्चो मा के सोते ही केसाब और श्यामा बाहर क्यों निकल आए मा के पूछने पर बहुत थी दोनों में से किसी ने किवाड खोल कर दोपर में बाहर निकलने का कारण क्यों नहीं बताया यह नववां प्रस्न आपका और उत्तर आप लिखेंगे मा के सोते ही केसाब और श्यामा दोपर में चिडिया के अंडों के लिए टोकरी और दाना पानी रखने बाहर निकल आये पिटाई के डर से मा के पूछने पर भी दोनों ने दोनों में से किसी ने किवाड खोल कर दोपर में बाहर निकलने का कारण नहीं बताया आप भी नहीं बताते न जब आप कोई काम करते हैं तो पिटाई के डर से मम्मी को कुछ नहीं बताते लेकिन ये गलत बात है बिना ममी पापा के पूछे कोई काम नहीं करना चाहिए ठीक है तो यहाँ पर आप जूए नवे प्रस्न का उत्तर लिख सकते हैं अगला प्रस्न है बच्चों दस हुआ प्रेम चंद ने इस कहानी का नाम नादान दोस्त रखा इसका अगर कोई और सीर्षक देना हो तो आप क्या देना चाहोगे क्या नाम रखना चाहोगे इस कहानी का उत्तर लिखेंगे मैं इस कहानी में बढ़नित बच्पन की नादानी हूँ को देखते हुए इसका नाम बच्पन की नादानिया रखना चाहूँगा यही रखना चाहेंगे न, क्योंकि बचपन में नादानिया हो जाती हैं सब से तो आप क्या रखना चाहेंगे, बचपन की नादानिया तो आप इस प्रकार से अपना उतर लिख सकते हैं 11. अंजाने में हुई गल्ती, पर केसब को कई दिनों तक अफसोस होता रहा दोबारा उससे कोई ऐसी गलती न हो इसके लिए तुम उसे क्या सुजाओ दे सकते हो और लिखो कि केसब दोबारा ऐसा काम नहीं करेगा आप क्या समझाना चाहेंगे उसे उतर में लिखेंगे के सबसे दुबारा ऐसी गलती नहों इसके लिए मैं निम लिखे सुजाओ देना चाहूंगा और पहला वह अपने माता पिता की आग्या का पालन करे दूसरा सुजाओ अगर उसे कुछ करने से रोका जा रहा है तो उसके पिछे की वज़े समझने का प्रियास करे और तीसरा वह अपनी नवीन योजनाओं की चर्चा अपने माता पिता सिक्सक से करे वह उनकी राय जानने का प्रियास करे पूछना चाहिए न अपने घर में कोई भी काम करने से पहले आप भी अपने घर में बड़े बुडों से पूछ लिया करे ममी पापा से खास तोर से आप पूछे कि ऐसा काम करना चाहिए या नहीं तो आपको सही दास्ता बता सकते हैं ठीक है तो आप लिख सकते हैं अपना उत्तर बारवा प्रसने बच्चो के सब और स्यामा चिडिया के अंडों को लेकर बहुत उत्सुकते हैं क्या तुम्हें भी किसी नई चीज जगे या बात पर कोतुहल महसूस हुआ है ऐसे किसी अनव साल का था मैं पहली बार हवाईजाज से दिल्ली नानी से मिलने जाने वाला था तब मुझे बहुत कोतुहल महसूस हुआ था जिसे रोज आसमान में देखने की चाह रहती थी उसी हवाईजाज से मैं सफर करने वाला था मेरे मन में कई प्रसने उबरते थे जैसे इतने प्रक्सित पहुंचेंगे या नहीं या हवाई जाज को थोड़ी देर आसमान में रोक कर बाहर निकल कर तारे देख सकते हैं क्या तो इस प्रकार के प्रस्न आपके मन में भी उठ सकते हैं तो आप अपने हिसाब से भी इस बारवे प्रस्न का उत्तर लिख सकते हैं और जाए तो बिल्कुल आफ ऐसे ही लिखें इसके बाद बच्चो आते हैं आपके प्रस्ण भासा की बात के और यहां पर आप विशेश ध्यान दें तेरवा प्रस्न है स्यामा मा से बोली मैंने आपकी बाचीत सुन ली है क्या बोली मैंने आपकी बाचीत सुन ली है कौन बोला स्यामा बोली मा से ठीक है उपर दिये गए उधारण से उधारण में मैंने का प्रियोग स्यामा के लिए और आपकी का प्रियोग मा के लिए हो रहा जब सर्वनाम का प्रियोग कहने वाले सुनने वाले या किसी तीसरे के लिए हो तो उसे पुरुस वाचक सर्वनाम कहते हैं आपके लिए आपकी सुविदा के लिए बच्चो आपको बता दें इस वीडियो को जब आप देखेंगे तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जा सकते हैं वहाँ पर आपको सर्वनाम से संबंदित एक जो है वीडियो मिलेगी आप उसे किलिक करें और हिंदी व परकार के पुरुष वाचाएक सर्वनामों के नीचे रेखा खीचो तो यहाँ पर आपका यह 13 प्रस्न है और यहाँ पर आपने इसको पढ़ना है एक दिन दीपू और नीलू यमनाताट पर बैठे साम की ठंडी हवा का आनन ले रहे थे तब यह उन्होंने देखा कि एक ल आपने इसे आपने पढ़नाम के नीचे अंडरलाइन करना है तो यहाँ पर उतर में आप इस परकार कर सकते हैं एक दिन दीपू और नीलू यमनाताट पर बैठे साम को ठंडी हवा का आनन ले रहे थे तब ही उन्होंने देखा एक लंबा आदमी लड़कडाता हुआ उनकी और चला आ रहा है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उन्होंने के नीचे आप फिर से द्यान दे बचो उन्होंने के नीचे यहाँ पर लाइन लगा रखी है और उनके नीचे भी यहाँ लाइन लगा रखी है तो यह क्या है तो इसी प्रकार से आपने लगाना है उनकी और तो यहाँ पर भी उसने के नीचे लाइन है तो यह क्या है सर्वनाम है बड़े देनियसवर में कहा मैं तो यहाँ पर भी सर्वनाम है भूख से मरा जा रहा हूँ क्या आप मुझे आपके नीचे भी लाइन है कुछ खाने को दे सकते हैं तो इस पिकार से आप जो यहाँ पर अ आप और अन्य पुरुष वाचक सर्व नाम है उन्होंने उनकी और उसने ठीक है तो इस प्रकार से आप इसका उत्तर लिख सकते हैं इस प्रस्ण का उत्तर चोद्वाँ प्रस्ण है बच्चो तगडे बच्चे तो यहाँ पर देखने हैं आप तगडे के नीचे लाइन लगी हुई है तगडे बच्चे और मसालेदार के नीचे भी लाइन लगी है मसालेदार सबजी और बड़ा अंडा और बड़ा के नीचे भी एक लाइन लगी हु तो यह क्या इनकी बिशेष्टा इसलिए ऐसे बिशेषणों को गुणवाचक बिशेषण कहते हैं इसमें ब्यक्तिया वस्तु के अच्छे बुरे तरह के गुण आते हैं तुम चार गुणवाचक बिशेषण लिखो और उनसे वाक्या बनाओ तो यहां पर भी बच्चो हम आ प्रकार से लिखें उतर में लिखेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर जो है उतर में आप लिखेंगे जैसे यहाँ पर माला है गुलाब है लड़की है और सेट है तो यहाँ पर सुन्दर लिख देंगे आप नहा के गले में सुन्दर माला थी लाल गुलाब में प विसेशन है लाल भी विसेशन है गरीब भी विसेशन है और दयालू जो सब्द है यहाँ पर यह दयालू भी विसेशन है विसेशन की नीचे यहाँ पर हमने आपके लिए अंडरलाइन लगा रखी है ठीक है तो आप समझ सकते हैं किसी वस्तु व्यक्ति अस्तान की जो इनके गुणूख बता रहें कि माला कैसी है सुनदर है गुलाप कैसा है लाल है लड़की कैसी यह गरीब है देयालू क्या है सेट कोन है सेट कैसा है देयालू है ठीक है तो आप इस प्रिकार से विडियो जरूर से दरूर देखें डिस्किरिप्स strength बॉक्स में जाए आप अंडे कितने बड़े होंगे, किस रंके होंगे, कितने होंगे, क्या खाते होंगे, और उन में से बचे किस तरह निकलाएंगे, बच्चों के पर कैसे निकलेंगे, गोसला कैसा है, तो आपने क्या करना है, यह जो सारे के सारे प्रस्नवाचक वाक्य हैं, यह आपने सिंपल, य परणों की संक्या बताओ, उनका खाना बताओ, उनमें से बच्चे निकलेंगे, बच्चों के पर निकलेंगे, गोशले के बिसे में बताओ, ठीक है, तो यह आपका उत्तर हो जाएगा, इसके बाद सोलुआ प्रसने बच्चों, केसब ने जुन्जला कर कहा, केसब रोनी सूर बना कर बोला, केसब गवरा कर उठा, केसब ने टोकरी को एक टैनी से टिका कर कहा, तो यहाँ पर क्या देख रहे हैं आप, सब के नीचे, जो यह वाक्य है, इसके नीचे जुन्जला कर जो है, इसके नीचे एक लाइन लगी हुए है, बना कर के नीचे भी लाइन लगी है, गवरा करके नीचे भी और टिका करके नीचे भी तो आपने इसी पर ध्यान देना है जिनके नीचे अंडरलाइन लगी हुई है और यहाँ पर जो है स्यामा ने गिड़ गिड़ा कर कहा ठीक है तो उपर लिखे वाक्यों में रेकांग के सब्दों को ध्यान से देखो तो आप इन्हें ध्यान से देखें सबके पीछे क्या लगा हुए कर क्या लगा हुए सबके पीछे कर आप देखरें ने जुंजला कर बना कर घबरा कर टिका कर गिड़ा कर तो यहाँ पर सबके पीछे क्या लगा है कर आप इन्हें ध्यान से देखें यह सब्द रीती वाचा क क्रिया भी सेशन का काम कर रहे हैं क्योंकि ये बताते हैं कि कहने बोलने और उठने की क्रिया कैसे हुई कर वाले सब्दों के क्रिया भी सेशन होने की एक पहचान या भी है कि ये अक्सर क्रिया से ठीक पहले आते हैं अब तुम भी इन पांच क्रिया भी सेशन का वाक्यों में प्रियोग करो और यहाँ पर जो आपने ठीक इसी प्रकार से आपने भी वाक्य बनाने है तो जुझलाकर में आप एक वाक्य बनाएंगे जुझलाकर से अमर ने जुझलाकर खिलों ने फेक दिये ठीक है दूसरा बनाएंगे बनाकर से मा ने मुझे मोती चूर के लड़ू बन कर दिये और घबराकर में क्या बनाएंगे आप वाक्या राज अक्सर घबराकर जूट बोल देता है और टिका कर में लड़के ने अपने ठेले को दीवार से ठिका कर रख दिया ठीक है और इसी प्रकार से गिरगडा कर में मंदिर के बाहर एक विकारी गिरगडा कर भीक मांग रहा था ठीक है तो आप जो इस प्रकार से वाक्या बना सकते हैं आई बास समझ में ये था आपका शोलुआ प्रस्न और इसका उत्तर आप यहां से इस प्रकार से लिख सकते हैं आपको एक एक वाक्या बनाना है अगला है बच्चो सत्रुआ प्रस्न है नीचे प्रेमचंद की कहानी सत्याग्रह का एक अंस दिया गया है कौन सी कहानी का सत्याग्रह कहानी का प्रेमचंद की कहानी अभी आपने पढ़ी नादान दोस्त इसी प्रकार से प्रेमचंद की एक और कहानी सत्याग्रह का यहाँ पर कुछ अंस दे रहा है जैसे कॉमा ठीक है पूर्ण विराम इस प्रकार से आपने विरामचिन लगाने है और पैराग्राप शुरू होता है उसी समय एक खुमचे वाला जाता दिखाई दिया ग्यारा बच चुके थे चारु तरफ सन्नाटा चा गया था पंडी जी ने बुलाया खुमचे वाले खुम न लगे मुझे तो केवल इसलिए बुलाया है कि जरा अपनी कुपी मुझे दे यूँ तो वहां क्या रेंग रहा है मुझे भे होता है तो आप देखने याँ पर किसी में भी कोई सा चिन नहीं लगा रखा है इस पूरे पैराग्राप में कहीं पर कोई चिन नहीं है न तो उतर आप इस प्रकार से लिख सकते हैं उसी समय एक खूमचे वाला जाता दिखाई दिया और यहाँ पर देख रहें आप यह पूर्ण ब्राम चिन लग गया ग्यारा बच चुके थे यहाँ पर कोमा लगा हुए चार उतर सन्नाटा चा गया था और यहाँ पर फिर पूर्ण वासक चिन आप देख सकते हैं यहाँ क्या किसी सादू से कम है चाहे तो मेने पड़े रहें और भूग ना लगे तुझे तो केवल इसलिए बुलाया है कि जरा आपनी कुपी मुझे दे देखूं तो वहाँ क्या रहें रहा है मुझे भै होता है ठीक है तो इस प्रकार से आ आपको अच्छे से समझाए होंगे इसी परकार कक्साचे हिंदी वसंत के सभी पार्टों को पढ़ने के लिए आप लगातार देखते रहें वीडियो जुड़े रहें हमारे साथ और यह दिया आप चैनल में पहली बार आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और शे कर दें ब